ये देखिए गाइस, आज हम यूनिक सी रेसिपी ले करके आए हैं जो कि आप लोगों को नॉनवेज खाने के लिए भूल जाएंगे आप। इतना टेस्टी, इतना यम्मी लगेगा, नॉनवेज खाना भूल जाएंगे और पनीर की सब्जी भी भूल जाएंगे। इतनी टेस्टी है कि बच्चे मांग मांग कर खाएंगे। सच में एकदम अमेजिंग सी है रेसिपी। तो चलिए प्रोटीन से भरी इस रेसिपी को शुरू करते हैं और बनाना शुरू करते हैं कुछ नया। तो आज हम soyabean की बरी की सब्जी बना रहे हैं जो कि बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे, तो आप लोग खुद देखेंगे। तो ये देख सकते हैं, हमने सौ ग्राम के करीब soyabean की बरी ले ली थी, जिनको नॉर्मल पानी में डाल कर रख दिया था। थोड़ा सा नमक डाल दिया था इसी में और उसको पंद्रह मिनट के लिए सोख करके रख दिया था। दो टमाटर ले लिए, दो प्याज ले लिए, तीन हरी मिर्च ले ली हैं और चार से पाँच कलियाँ लहसुन की ले ली हैं। अगर ना खाते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखिए, बरी को इस तरह से निचोड़ कर ले लेंगे। बस नॉर्मल पानी में आपको लेना है बरी को निचोड़ कर पंद्रह मिनट के लिए सोख करने के लिए रख दीजिएगा। चलिए अब मसाला बना लेते हैं। तो ये देखिए, दो स्पून के करीब हम दही ले लेंगे। तो आपको अगर खट्टा ज़्यादा अच्छा लगता हो तो आप खट्टा ले सकते हैं। और हमने ले लिया है दही दो स्पून, और ये खट्टा नहीं है, फुल फैट मिल्क लिया है हमने। और इसमें डाल देंगे अब हल्दी पाउडर एक स्पून, धनिया पाउडर एक स्पून, और अब डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। देखिए, लाल मिर्च पाउडर का हमने इस्तेमाल नहीं किया है इसमें, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने हरी मिर्च ले रखी है इस वजह से, और हरी मिर्च हमारी काफ़ी तीखी है। तो इस तरह से देखिए अच्छे से फेंट लेंगे, लंग्स फ्री बैटर बना लेंगे। ये देख सकते हैं। तो ये देखिए, जितना अच्छे से आप फेंटेंगे उतना अच्छे से फिट जाएगा। और अभी देखिए soyabean की बरी डाल देंगे और इन्हें मैरिनेट कर देंगे। आप इस तरह से बनाएंगे ना रेसिपी तो सच में सभी आपकी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। इतनी <coughs> सॉरी गाइस, सभी अपनी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको आप ढक कर रख देते हैं, जब तक और इंग्रेडिएंट बनाएंगे तब तक ये पंद्रह मिनट के लिए सोक हो जाएगी अच्छे से। चलिए अब ये डाल देते हैं हम पाँच से छः स्पून मस्टर्ड ऑयल। हमने मस्टर्ड ऑयल में बनाया है, आप जो इच्छा है उस ऑयल में बना सकती हैं। तो ये आलू डाल देंगे। अब आलू को करेंगे हम फ्राई। तो हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। इतना फ्राई करना है कि इसके ऊपर हल्की सी, जिसके ऊपर एक परत है वो हल्की सी गोल्डन हो जाए, बस इतना स्पॉट्स आ जाए आलू पर, इतना आपको फ्राई करना है। इसी वजह से हम बोल रहे हैं कि आप पनीर खाना छोड़ देंगे, नॉनवेज खाना छोड़ देंगे। इतना अच्छी ये रेसिपी लगेगी कि सप्ताह में कम से कम चार से पाँच बार यह रेसिपी बनवाएंगे। तो देखिए, दो प्याज ले लिए, उसके ऊपर की आंख जो होती है वो निकाल देंगे छिलने की सहायता से, जो नुकीला पार्ट होता है। तो देख सकते हैं आप, आलू हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो देखिए ऑयल अभी सारा का सारा है, क्योंकि ऑयल आलू जो होता है वो ऑयल को सोख नहीं करता है, तो फ्राई हो चुका है। ये देखिए हल्के हल्के से स्पॉट्स भी आप देख रहे होंगे आ गए हमारे आलू पर। तो ये देखिए अब इसमें डाल देंगे प्याज।
लहसुन डाल देंगे और अब इसमें डालेंगे टमाटर। तो टमाटर के ऊपर क्रॉस का निशान लगा देंगे इस तरह से, जिससे कि ये तेल में जाते ही फटे नहीं, क्योंकि स्किन अगर ऐसे डाल देते हो ना तो ऑयल में जा कर के ये चटक सकता है, फटक फट सकता है, जिससे कि ऑयल की छींटें बाहर आ सकती हैं, आपका जलने का खतरा रहेगा। तो देखिए मिर्ची हमने तुरंत नहीं डाली थी, मिर्ची हमने हल्के हल्के से स्पॉट्स आने के बाद डाल दी है कढ़ाई में, जिससे क्या होगा ना कि मिर्ची जलेगी नहीं, क्योंकि मिर्ची बहुत ही जल्दी हो जाती है। तो देखिए सारे मसाले हमारे हो चुके हैं, पक गए हैं अच्छे से, तो इनको हम निकाल कर रख लेंगे। ये देखिए, और रखने के बाद क्या करेंगे, इनको हम ठंडा करेंगे। तो ठंडा करने के लिए क्या करेंगे, टमाटर को इस तरह से कट कर देंगे जिससे जल्दी ठंडा हो जाए टमाटर और प्याज। तो ये देख सकते हैं इस तरह से सारी चीज़ों को हम कट कर देंगे। प्याज भी सॉफ्ट हो गया, बहुत जल्दी कट हो जाता है। अब ये देखिए ग्राइंडर में डालकर इसको पीस लेंगे, यानी पेस्ट बना लेंगे। अब मस्टर्ड एक स्पून मस्टर्ड ऑयल और हमने डाल दिया है, क्यों? क्योंकि फ्राई होते हुए ऑयल जो है थोड़ा सा उड़ जाता है, इस वजह से। आप डाल देंगे एक, एक स्पून ज़ीरा, दो तेज़पत्ता, साबुत मसाले, बस इतने ही हम डालेंगे। आप चाहें तो आप काली मिर्च और लौंग ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद में क्या करेंगे, ये देखिए जो मसाले हमने पीस के रखे थे उनको हम डालकर फ्राई करेंगे। ये देखिए, तो देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कोई रेयर में ऐसा मसाला नहीं हमने लिया है, जो आपके पास हो ना तो इसी में हम डाल देंगे कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी से ना स्मेल और फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छे आएंगे इस रेसिपी के। तो देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, ऑयल दिखने लगा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो अब इसमें जो हमने मैरिनेट करके रखी थी बरी soyabean की, उनको ऐड कर देंगे। और जो इसमें लगी मतलब जो मसाला लगा रह गया है हमारे बर्तन में, तो उसमें भी थोड़ा सा पानी ऐड करके हम soyabean की बरी को डाल सोयाबीन की बरी में डाल देंगे। लेकिन पहले हम इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि क्या है, जो दही ऐड किया है वो ख़राब ना हो, मतलब फटे नहीं जाकर के कढ़ाई में, इस वजह से चलाते रहेंगे। अब देखिए इसमें दो स्पून के करीब पानी डाल दिया है और अपनी कढ़ाई में इसको डाल देंगे इसी में। तो क्या होगा, जैसे जब soyabean की बरियाँ हमारी फ्राई हो रही हैं तो उसके साथ में ये भी पानी भी पक जाएगा, मसाला मसाला भी मतलब कुक हो जाएगा। इस मसाले को धुल बाउल धुलने के बाद नहीं डालना है, बरी के साथ ही डाल देना। देखिए बरियों को इतनी तेज इतनी देर तक भूना है कि बरी से भी ऑयल निकल आया है अच्छे से। अब आप डाल देंगे आलू और साथ में ही इसे फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक, आलू के साथ में फ्राई करेंगे। आप डाल देंगे नमक। देखिए नमक अभी तक नहीं ऐड किया था, क्योंकि दही वाली सब्जी में अगर आप तुरंत नमक डाल दें तो दही फट जाता है, कितना भी आप कर लें। और ये देखिए अब इसे अच्छे से फ्राई करेंगे नमक के साथ, यानी आलू के साथ भी एक मिनट हम फ्राई कर लेंगे, जिससे कि आलू में भी मसाले का फ्लेवर पहुंच जाए। तो ये देखते हैं पानी ऐड करेंगे तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि soyabean की बरी भूनते हुए इतना ज़्यादा सूख जाती हैं, ड्राई हो जाती हैं। तो जैसे ही इसमें पानी डालेंगे तो जैसे नॉर्मल सब्जियों में पानी डालते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा डालना होगा, क्योंकि ये बरियाँ जो है वो सोख करती हैं पानी को। तो देखिए दो बाउल डाल दिया पानी और इसे अच्छे से बॉयल आ गया है, ये देख सकते हैं।
और इसे ही अब हम पका लेंगे जितना हमें ग्रेवी चाहिए होगी उस हिसाब से। तो ये देखिए हमारी पक चुकी है और इतनी ही ग्रेवी हमको चाहिए थी। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से सब्जी बन चुकी है। कलर टेक्सचर आप देख सकते हैं एकदम से अमेजिंग सी है। तो चलिए इसके साथ हम राइस बना लेते हैं, फिर हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो पहले डाल दिया गरम मसाला और इसको अब हम चला देंगे। देखिए हमारे पास गाइस धनिया इस समय हरी थी नहीं तो हमने ऐड नहीं करी है। आपके पास हरी धनिया हो तो आप ऐड कर लीजिएगा, तो थोड़ा सा और देखने में अच्छा लगने लगेगा। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए हमने सर्व कर दिया अपने इस बाउल में। और देख सकते हैं कलर टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम होटल वाली लग रही है ना सब्जी। तो चलिए इसको हमारे यहाँ ये सब्जी जो है सबसे ज़्यादा राइस के साथ खाई जाती है, तो ये हम राइस के साथ सर्व कर रहे हैं। तो देखिए अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like subscribe and share करिएगा। और आपको ये जानना है कि हमारे खिले खिले चावल कैसे बने, नॉर्मल चावल खिले खिले पुलाव की तरह कैसे बने, तो हमारे दूसरा चैनल है Chhaya Mishra vlog two M, तो उस पर हम ट्रिक एंड ट्रिक्स देते हैं किचन की और अमेजिंग अमेजिंग सी बातें बताते हैं, तो आप जा करके उस पर देख सकते हैं। और ये देख सकते हैं यम्मी टेस्टी सी डिलीशियस एकदम रेसिपी जो कि खा करके आप पनीर और नॉनवेज भूल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के।